Salman Khan के ब्लैक बक हत्याकांड के बारे में तो सभी जानते हैं। मामले में उनके खिलाफ लड़ने वाले Salman Khan के विपक्षी वकील महिपाल बिश्नोई ने किसी की हत्या कर दी है। मैं आपको बताती हूँ। 5 अगस्त को Jodhpur के Jhalamand circle के पास एक 27 वर्षीय युवा Constable Ramesh Saran night duty में नाकाबंदी पर वाहनों की चेकिंग कर रहा था। बिश्नोई की कार की रफ्तार तेज थी और रुकने की कोशिश के बावजूद वह Constable से जा टकराई। Constable को टक्कर मारने के बाद वाहन डिवाइडर के दूसरी तरफ गिर गई। हालांकि उसने हिलने की कोशिश की लेकिन वह मारा गया। वकील घायल नहीं हुआ था लेकिन Constable गंभीर रूप से घायल हो गया था और उसे अस्पताल ले जाया गया। AIIMS में इलाज के बावजूद उसने दम तोड़ दिया। यह बिश्नोई की DCP Gaurav Yadav को दिए गए बयान के अनुसार है। पुलिस विभाग द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर के बाद शव को अंतिम संस्कार के लिए उनके पैतृक स्थान भेज दिया गया है। Constable सरन 2018 में पुलिस सेवा में शामिल हुए और एक साल पहले ही उनकी शादी हुई थी। दुख की बात है कि उनका निधन हो गया। एसीपी जयप्रकाश अटल ने कहा कि पीड़ित परिवार की ओर से प्राथमिकी दर्ज कराई गई है और न्याय की मांग की जा रही है। यह मामला अभी चल रहा है।